बड़ी खबर बताते हैं आपको वेस्ट यूपी में छुड़ सकती है दिल्ली की जंग बड़ी खबर बता रहे हैं जवाँ पर आज मुझफर नगर में बुलाई गई है किसानों की महापंचायत किसानों ने भाक्यों लीडर आके स्टिकेट को समर्थन दिया है किसानों ने आपको बताते हैं मुझफर नगर में आज महापंचायत बुलाई गई है वेस्ट यूपी में दिल्ली की तरे जवंग भी छिड़ सकती है इसके भी अनुमान लगाई जवार हैं क्योंकि कल राज से जब से राकेस्टिकैट रोए है तब से जो महौल है वो बिगड़ गया है और कई राज्यों के किसान राकेस्टिकैट जी का समर्थन देने के लिए गाजीपूर बॉर्डर पहुश रहे हैं आज मुझफर नगर में महा पंच्वायत बुलाई गई है किसानों ने बीकियो लीडर आकेस्टिकैट को समर्थन दिया है मुझफर नगर में महा पंच्वायत होने वाली है और उसमें कई राज्यों के किसान शामिल होने वाले हैं आपको गाजी पूर बॉर्डर से दिखा रहे हैं जो आपर किसान अभी भी डटे हुए हैं और कल रात हाई वोर्टेज ड्रामा भी देखने को मिला और इसी खबर पर जवादा जवानकारी के लिए हमारे सायोगी वरुन हमारे साथ जुट चुके हैं वरुन कल रात सही जब से राके स्टिकेज जी रोएं तब से महल थोड़ा बिगड़ते नजर आ रहा और कहीने का इनुमान लगा जवा रहे हैं कि दिली की तरह आपर भी जवादा जो बुलाई गई है क्या कुछ पूरी जवानकारी मिल पा रही है बिल्कुल मैं इसको बता दो कि आज मुझफर नगर में किसानों की महा पंचायत राज किंटर कॉलिज के मैदान में 11 बजे होनी है जिसको लेकर जिड़ा परसासन पूरे अलर्ट मोड पे है जिले के जो गरिस्ट पुलिस परसासनी अधिकारी है उन्होंने मुझफर नगर में टेरा डाल दिया है हाला कि रात एक बजे नरेस तिके इतने ट्विटर हैंडल से ट्विट किया है कि एक किसान है ना चुकेगा ना टोटेगा और ना रुकेगा अब समसे बड़ी बात यहीं कि राज़ के पंचायआग्यों पहले भी कई बार किसानों की महा पंचायद हो है तो कहीं न पहीं लेकर जो कोडरी खाप है खाप बालियान खाप के चोडरी नरेस तिकेट है उन्होंने कल ही एक जिमर कंट्री सिसोली में पंचायत की जब राकेश तिकेट का वेडियो वायरल होगा है वहां से गाजीपूर बोटर से उसको लेकर पुछकिसान गाजीपूर रात में ही कुछ कर गए और बाकी जो है आज मुझभण नगर में महां पंचायत में क्यों कि मैं बात करूं विभक्स की जो ये जो बनेता है उन्होंने वह पंचायत को समर्फन देना सो कि चाह कौंड़ें कि भंडें से ने तो क्या भी बी किसान लगतार पहुच रहे हैं? लगतार लोगों किसानों से बातचीत करी और किसानों को समर्थन भी लगतार मिरता रहा है तो फिलहाल क्या कुछ और आगे के रणनीती होने वाली किसानों का क्या कुछ कहना है? आपकी बात हो पाई उनसे? हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे अब हमारे साथ बने रहेंगे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जवानकारी के लिए मांग कर रहा है कि ये कानूनों को वापस लो फिर चर्चा करो सब स्टेकोर्ट के साथ फिर नए कानून ले आईए पारलमेंट में ठीक टाक सही बहस के बाद पारलमेंटरी तरीके से वो पारित हो इसको सरकार नहीं मान भी सुनने के लिए भी थी आपने दो मैने हो गए देड़ सो के करीब किसान का जो है मतलब गुजर गया है इस ठंड के अंदर इस आंदोलन में वो ना सुनवाई जो कर रही है सरकार उसके खिलाफ नमबर वन ये मांग करते हुए कि इन कानूनों को वापस लो दूसरी जो चब हमारे साथ बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जवापर किसानों ने बीक्यों लीडर आके इस टिकेट को समर्थन दिया है मुझफर नगर में आज महा पंचवायत बुलाई गई है कई राजियों के किसान इसमें शामिल होने वाले हैं और ज्यादा जवानकारी के लिए हमा क्या कुछ अपडेट मिल पा रहे हैं इस समय लगता है संपक टूट गया हम आप सफर से जुरने की कोशिश करेंगे तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जब कल रात में आई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला और जब से राकेस टिकेट जी रोए हैं तब से किसानों क समर्थन उनको मिल रहा और उसके बाद नरेश टिकेट ने ट्वीट करते हुए ये भी का कि किसानों का समर्थन चाहिए और आपको बताते चले कि महा पंचवायत आज बुलाई जवारे जिसमें कई राज्यों के किसान शामिल होने वाले हैं इस पंचवायत में निलने समर्थन दिया है तो राकेस चिकेट को लगतार समर्थन मिलता नजर आ रहा है आज मुझ अफर नगर में महा पंचवायत बुलाई गई है वेस्ट यूपी में छिड़ सकती है दिल्ली की जंग और हमारे साथ दिल्ली ब्यूरोचीफ अमित दुबेल जादा जवनकारी के लिए जोड़ गए हैं अमित जिस तरीके से कल रात में हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिलार उसके बाद जिस तरीके से कल गाजीपूर बॉर्डर में भारी सुरक्षा तनात की गई और आज महा पंचवायत होने वाली क्या कुछ जवनकारी मिल पा रहे हैं लगता है संपख नहीं हो पा रहा है हम हमसे फिर से जुड़ेंगे तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जो आपर आज महा पंचवायत होने वाली है और सभी की नजरे रात में थी कि रात में कुछ भी बड़ा हो सकता है लेकिन ऐसा कुछ महा पर नहीं हुआ और फिलाल आज जो महा पंचवायत होने वाली है उसमें क्या कुछ ने लिया जाता है ये देखने वाली बात होगी इस्टिकेज जी को समर्थन लगतार किसानों का मिल रहा है उनके गाउं से भी लगतार लोग पहुश रहे हैं वेस्ट यूपी में दिल्ली की तरह जंग भी छिड सकती है ये भी अनुमान लगाई जवार है किसानों ने बाकियों लीजर का समर्थन दिया है मुझफर नगर मे महा पंचवायत तो वहीं कई राज्यों के किसान इस महा पंचवायत में शामिल होने वाले हैं बड़ी खबर बता रहे हैं जवापर आज महा पंचवायत बुलाई गई है और हमारे साथ हमारे दिली भी उरोचीफ अमिद चुड़ चुके हैं अमित क्या कुछ अपडेट मिल पा रहे हैं फुलाल गाजीपूर में बॉर्डर पर क्या कुछ अस्ती है देखिए मुझपण नगर जी आईसी कॉलेग वाइज महा पंचायत होनी है जिसमें डिसीजन लिया जाएगा कि आखिकार आंदूलन को लिखे क्या कुछ करना है और सबस्वे बड़ी चीज यहां पे जो पानी और बिली दोनों सुझाय साथा तरफ तो वहां पिकाट दी जगी है उसके बाद बिली साथा तरफ पानी की टाइंकर देगा आख एल्डी में समस्तन दिया है राकेश की साथ प्ना और दूसरी बड़ी चीज की नरेश तिकैट और राकेश तिकैट दोनों को बेयानों एक बड़ा डिफ्रेंस देखने मिला इसकी वज़े से गाजीपूर बॉर्डर पे लोगों की संक्षया बहुत पाम हुई है हलाकि जिस तरह इसे कंदाकेश तिकैट भावुक हुई इसे बाद लोगों का अंदा समर्थन मिला बनी तमाम दलों का समर्थन भी यहां पे दिख रहा है आगे पे करना है कि पुलिस ने पुलिस की तरफ से, एडियम की तरफ से दोटेंस दे दिया गया है गालीपुर बॉर्डर खाली करने की बात हो रही है और एसकों में तमाम बॉर्डर पहले ही खाली हो चुके है अब पुलिस ने कहा कि उन्हें आधेश मिला है कि बॉर्डर खाली कराया जाए इसलिए इसे खाली किया जाए ग्यारेव जे महापंचायद होगी महापंचायद बाद डिक्सिजन होगा दरेश टिकेट ने भी साथी आए कि ये किसी की व्यक्तिज़त लडाई नहीं है ये किसानों की लडाई है और किसान इसे लेके दिक्सिजन लेंगे कि आखिर आगे क्या कुछ रणनीत होगी इसी भी जो सुप्रीम पोर्ट की तमेटी बनाई गे वो भी किसानों साथ आज दूसरी बैसर करने वाली है और यहां पे सरकार के अल्टीमेटम को लेके भी किसान सोच रहे हैं कि चंद किसान ही गाजीपूर बॉर्डर पे बच्चे हैं ज्यादा कर पुलिस के को खाली करना है? इस बीच क्योंकि भाडी को बॉर्डर पे ना पहुंचता है इसके लिए पूरी तरह दौस्ताएं वहां पे की गई है लेकिन अब सक्की मिगाहें जो है वो महापंचायद पे महापंचायद पे है कि कि मुझपा नगर में ही राटर श्तिकाइट का गाउँ है जिसे लेके इसके लिए पूरी तरह दौस्ताएं पे लिए जिसे लिए जिए लिए जिए लिए जिए वजे महापंचायद में किसान डिफीजन लेंगे इसके आखिर का इस अंदोलन का आगे जिए कुछ करना है और वही चीजें जो है वो रातर श्तिकेट के भी लागोंगी जो डिए टिएजन महापट जायता होगा पोलीस पहले इससस बस्ते कर सकिए पुलिस भी इंतियार कर रही है क्या तुमाम सामान लोग यो किसान पे बहुत किसान से ओाती तो जाती है तो अच्छा होगा वरनह जो गाजिपूर बॉरडर की सीप्धिय तादे किसंग से जीए इस जान अब पुलिस ने साफ कर जया, तो वहां नहीं बैठ सकते हैं, और 26 जन्वरी की घंचना के बाद जिसकरे से राकेश टिकाइब को जो नोटिस जाड़ी किया गया है, पूछे लेके भी वह जवाब देने की बाद करें, लेके सबसे बड़ी बात यहां पे महा पंचायद को ले कि अल्टीमेटम के बाद अजिकारी देर राज तक वहां पर है और उसके बाद चले गए, और अभी भी जो नोटिस की बात कहीं जाड़ी, जो पुलिस की तरफ से कहीं जाड़ी कि जल जल जो है, वो गारी को खाली कराए जाएगा, पुलिस वेज एंड वाचिंग की सिती म लिए आपका, तो बड़ी ख़बर बता रहे हैं, आपको जहां पर आज महा पंचवायत होनी है, और कल जिस तरीके से पुलिस पोर्स प्रसाशन गाजीपूर बॉर्डर पहुसता है, बॉर्डर को खाली करवाने के लिए, अल्टीमेटम दिया जवाता है, लेकिन अब महा पंचवायत होने वाली है, और इस पंचवायत में ही निर्ने लिया जवाएगा कि क्या कुछ आगे के रणनीती हो सकती है, रुक तेक छोटे सा ब्रेक के लिए